BIGG BOSS 18 बात करते हैं AVINASH और CHAHAT के बीच में जो फाइट हुई है, जो झगड़ा हुआ है पानी फेंकने वाला, क्या ये इतना सीरियस था? या फिर सिर्फ और सिर्फ प्रोमो तो बिग बॉस ने ऐसे काटा था जैसे हमें तो लगा था क्या ही देखने को मिल जाएगा, लेकिन ज़्यादा कुछ हुआ नहीं है, है ना? चलिए बात करते हैं। वहीं रैंकिंग वाला भी टास्क बिग बॉस ने दिया घर के अंदर, जो कि इन घर वालों से तो नहीं ही हो पाया। अब वापस से वो भी पावर किसके पास चली गई है? जो लोग जेल के अंदर हैं, यानी कि अरफीन और AVINASH। AVINASH देखो समझ चुका है कि भैया मैं जब तक जेल में रहूँगा पावर मेरे हाथ में रहेगी, सब लोग मेरे इर्द गिर्द घूमेंगे, और इसीलिए आज उस बंदे ने जेल से एग्ज़िट लेना भी सही नहीं समझा है, बल्कि अपने जेल की जर्नी को एक्सटेंड कर दिया है। वहीं बिग बॉस ने एक और अनाउंसमेंट आज करी है सारा को घर से बाहर करने की, क्योंकि कभी किसी दिन बैठे हुए अरफीन ने ये बात कर ली थी लोगों से कि ये बहुत अच्छी है दिल की, बड़ी साफ़ है और मुझे लगता है कि ये इसको यहाँ नहीं होना चाहिए। तो भैया बिग बॉस को तो एक पॉइंट बस चाहिए, एक पॉइंट मिलना चाहिए, और बिग बॉस ने वही वाली पॉइंट को पकड़ा और अरफीन के गले में फंदा डाल दिया कि लो भाई ये वाला फंदा तुम सारा के गले में डालो। तो ये वाली सारी चीज़ें हमें देखने को मिली। चलिए पहले बात करते हैं कि CHAHAT और AVINASH का जो मैटर हुआ है वो क्यों हुआ है, और वहाँ AVINASH गलत था या सही था, CHAHAT गलत थी या सही थी। सबसे पहले कल जो नॉमिनेशंस हुए उसके बाद से AVINASH को पावर नहीं मिली नॉमिनेट करने की, क्योंकि श्रुतिका जो कि ऑब्वियस सी बात है कि घर में दो ग्रुप्स बन चुके हैं, बहुत क्लियर हो चुका है अब कि घर में दो ग्रुप्स बने हुए हैं। एक ग्रुप में चार लोग तो फॉर श्योर हैं, विवियन, ईशा, AVINASH और एलिस। रजत भी कहीं ना कहीं उसी टीम का हिस्सा है। और दूसरी जो टीम है इसमें भी कुछ लोग हैं, जैसे कि KARANVEER, शिल्पा जी, श्रुतिका, चुम, ये चार लोग यहाँ सेट हैं। और जो बाकी के लोग हैं वो बस घूम रहे हैं। उनका कहना है कि हम किसी भी टीम में नहीं हैं। जैसे कि सारा भी आज बैठ के कह रही थी कि भाई मैं किसी भी टीम में नहीं हूँ, लेकिन उसने इशारे में ईशा को ये भी बोल दिया कि ज़रूरत लगने में मैं इधर हूँ। तो लोग ऑफिशियल नहीं करना चाहते हैं कि हम इस टीम का हिस्सा हैं, लेकिन वो हैं, एक टीम में तो हैं, मतलब उनकी एक पर्सनल चॉइस है जो कि या तो ये वाली टीम है या तो बी वाली टीम है, तो ऐसा है।
तो जब कल श्रुतिका ने इनको चांस नहीं दिया AVINASH को, तो AVINASH को वहाँ से लगी है मिर्ची, AVINASH को बहुत बुरा लगा है। तो AVINASH ने खाना पीना बंद कर दिया और उसके बाद जो कहानी हुई CHAHAT के साथ वो आपने देखी। हालांकि CHAHAT को खाना मिल गया, AVINASH के पास वो कई बार गई, लेकिन CHAHAT को गुस्सा इस बात का था और शायद रात को ही AVINASH ने उसको गवार बोला कि गवार लड़की, ऐसा कुछ बोला। और उसके बाद से CHAHAT Pandey रात में तो बिल्कुल शांत रही, लेकिन सुबह उनको 5 बजे अचानक से याद आया कि अरे यार मुझे तो थोड़ा सा गेम भी खेलना है BIGG BOSS का। और वो उठती हैं, बकेट में पानी लाती हैं और AVINASH सो रहा होता है और उसके ऊपर डाल देती हैं। मुझे वो चीज़ कहीं ना कहीं सही भी लगती है, क्योंकि AVINASH ने जिस तरीके से पूरे घर के लोगों की नाक में दम करके रखा है, वो CHAHAT ने मुझे तो परफेक्ट लगा कि बहुत अच्छा किया उसने। और लेकिन हाँ, AVINASH बहुत स्मार्टली खेल रहा है, वो अपना बहुत दिमाग यूज़ करके खेल रहा है कि उसको कहाँ रिएक्शन देना है, किसके साथ बात करनी है, किसके साथ नहीं बात करनी है। जैसे वो प्लानिंग प्लॉटिंग बहुत करके उसके बाद चीज़ों को कर रहा हो। तो उसने हालांकि इस बात का कोई मुद्दा नहीं बनाया घर के अंदर। और फिर CHAHAT को मची चुल कि भाई मैंने तो पानी भी डाला। और एक चीज़ और, घर में अ, सभी को इस बात का बुरा लग रहा था कि CHAHAT ने उसके ऊपर पानी क्यों डाला। सभी को इस बात का बुरा लग रहा था, VIVIAN को भी बुरा लग रहा था, शिल्पा को भी बुरा लग रहा था, श्रुतिका को भी बुरा लग रहा था। CHAHAT के फेवर में कोई भी नहीं है। और देखो, CHAHAT एक ऐसी लड़की है ना घर के अंदर जिसको कोई भी पसंद तो नहीं ही करता है, सभी को उससे कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, ये बड़ा क्लियर है। VIVIAN का उससे पंगा चलता ही है, AVINASH एंड टीम उसको पसंद बिल्कुल भी नहीं करती, ईशा एलिस तो उसको देखना भी पसंद नहीं करती हैं, शिल्पा जी को भी अब वो बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है। हाँ, KARANVEER ही एक ऐसा बंदा है जिसके साथ वो थोड़ा बहुत बात कर लेती है, हालांकि इनके भी डिसएग्रीमेंट्स होते रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें हुई। लेकिन जो AVINASH ने ये शर्त रखी कि भाई मैं खाना तुम सभी को जब ही दूंगा जब हमारी बातों को सुना जाएगा, मैं एक रिग्रेट करना चाहता हूँ, अ, मैंने गलती कर दी है, मैं उसके लिए सॉरी बोलना चाहता हूँ। रजत वहाँ पे एक प्रपोजल लेके आता है कि भाई ठीक है मैं खाना लेके आता हूँ बाहर और चलो सारे उसकी बात सुन लो। उसकी बात सुनने जाते हैं। अच्छा, उसकी बात क्या थी कि CHAHAT तू मेरे से प्यार मत कर, CHAHAT तू चाहती है ना कि मैं नंगा हो जाऊं। क्या बोल क्या रहा था AVINASH आज? इतना गंदा AVINASH तुम कैसे बोल सकते हो, वो भी एक लड़की के लिए, नेशनल टेलीविज़न पे तुम बोल रहे हो। अगर तुम्हें ये बड़ा कूल लग रहा होगा कि तुमने फ़न के लिए ये सब कुछ बोल दिया, भाई साहब बहुत गंदा था ये, है ना, बहुत ही ज़्यादा गंदा था। और वहाँ पे मैं ये भी बोलना चाहूँगी कि इतने लोग थे लेकिन किसी में भी ये हिम्मत नहीं थी कि कोई सामने से आके ये बोले कि तू बोल क्या रहा है, तू एक लड़की के लिए क्या बातें कर रहा है। थोड़ी तो शर्म रखो यार AVINASH, है ना। तुम घर के अंदर अच्छा कर रहे हो, ठीक है, तुमने सभी की नाक में दम करके रखा हुआ है, तुम बिग बॉस का गेम डिकोड कर चुके हो, तुमको पता चल चुका है कि तुम क्या करोगे तो हाईलाइट में रहोगे, लोग तुम्हारे पास रहेंगे। लेकिन अटेंशन सीक करने का ये कौन सा तरीका है जहाँ पे तुम एक लड़की के लिए ऐसा बोल रहे हो कि मेरे से प्यार मत कर चाहत, तूने मेरे बेड पे पानी डाल दिया ताकि मैं जब सुबह उठूँ तो मेरे बाल गीले रहे, मेरी बॉडी गीले रहे और शाइन करती रहो और तू देखे। ये बहुत डिमीनिंग था, बहुत ज़्यादा डिमीनिंग था और ईशा, एलिस सारे हंस रहे थे वहाँ पे। अगर ईशा और एलिस तुमको कोई लड़का आके ऐसे बोले जो कि तुम्हारा को एक्टर रह चुका हो कि तुम इतने साल से मेरे साथ काम कर रही थी और मुझे पता है कि तुम मेरे से, तुम लोग को कैसा फील होगा? तो थोड़ा सा तो सोचो यार, भले उस लड़की को तुम लोग नहीं पसंद करते हो, लेकिन इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि किसी की गलत में उसका साथ दो। और तुम लोगों ने एक बार भी आवाज़ नहीं उठाई है वहाँ पे, किसी ने भी नहीं, चाहे वो विवियन हो गया, किसी ने भी नहीं। करणवीर ने बस कहा कि भाई इसने बहुत गलत बोला है और करणवीर वहाँ पे पूरा मिर्च मसाला अपना लगा रहा था कि ये जो अविनाश है इसको अच्छी वाली डांट पड़नी चाहिए, यानी अच्छी वाली लताड़ लगनी चाहिए। हालांकि पायल ने भी बिल्कुल, पायल यार वो पायल पहनती है ना तो मुझे उसका नाम पायल याद आ गया। चाहत, चाहत ने भी छोड़ा नहीं है उसने। अच्छा एक बात का उसने मुद्दा भी बनाने की कोशिश की कि गवार वर्ड तुमने मुझे बोला, तुम गवार, तुमने सिर्फ मुझे नहीं बोला है, तुमने गांव में जितने लोग रहते हैं उन सबको बोला। तो देखो यहाँ मैं कहूँगी कि चाहत यहाँ पे मुद्दा बनाना चाहती थी कि सिर्फ गवार मेरे लिए नहीं है, ये गांव में जितने लोग रहते हैं उनके लिए है। जबकि यहाँ पे अविनाश ने क्लियरली बोला गवार मतलब चाहत पांडे, तो वो सिर्फ तुमको एड्रेस कर रहा था। हालांकि गवार बोलना गलत है, मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत अच्छा किया अविनाश ने, लेकिन यहाँ गांव के लोगों का जो मैटर लेके आ रही थी चाहत, जो वो मुद्दा बनाने की कोशिश कर रही थी, वो बिल्कुल भी आ, सिर्फ और सिर्फ मुद्दा ही था और कुछ भी नहीं था। AVINASH के कहने का ऐसा कोई मतलब नहीं। और मैं इस बात से आ, बिल्कुल भी अग्री नहीं करती हूँ कि कोई यहाँ पे शहरी होगा। भैया हर कोई गांव से ही उठ के किसी ना किसी शहर में जाके बसता है, कभी ना कभी वो गांव से ही उठ के आया होता है। तो मुझे तो लगता है कि भैया अपने यहाँ की नाइन सेवेंटी फाइव परसेंट लोग गांव में रहते हैं, तो ऐसा नहीं है, है ना। वहाँ पे चाहत मुद्दा बनाना चाहती थी क्योंकि उसकी अविनाश से फाइट हो रही है। लेकिन हाँ, अविनाश ने जो वर्ड्स यूज़ किए हैं चाहत के लिए कि तू मेरे से प्यार करती है, चाहत मुझे भूल जा, मैं नहीं करता, मैं तेरे से प्यार नहीं कर सकती, वो सब बहुत गंदा था। अविनाश को नेशनल टेलीविज़न पे ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए थी। वो बड़ा गंदा लग रहा था, वो कूल कहीं से भी नहीं लग रहा था। चाहत को हालांकि रोना भी आया।
लेकिन ठीक है, केवी हालाँकि चाहता था कि इस मुद्दे को थोड़ा सा और बढ़ाया जाए, लेकिन ये मुद्दा ज़्यादा बढ़ नहीं पाया। उसके बाद से बिग बॉस ने एक और मौका दे दिया AVINASH को कि अगर आप एक्सटें यहाँ पे रहना चाहते हैं तो आपका एक्सटेंशन हो सकता है, लेकिन आपको थोड़ी पावर्स और मिल जाएंगी और यहाँ पे एक और इंसान आ जाएगा। और वहाँ पे सारे लोग अग्री करके अरफीन को घर के अंदर भेजते हैं, जेल के अंदर भेजते हैं, ताकि कि हमारे पास खाना आ सके। हालांकि बिग बॉस ने वो भी क्लियर किया कि भैया सिर्फ खाने की बात नहीं है, और भी बहुत सारी पावर्स मिलेंगी। और वो वाली पावर आप सबने देखी ही कि जैसे ही लोग से रैंकिंग डिसाइड नहीं हो पाई, AVINASH को अच्छे से पता था कि जब इनसे डिसाइड नहीं होगा बिग बॉस ये पावर हमको ही देंगे। और आप देख देखोगे कल कि कौन सी रैंकिंग किसको मिलती है। ऑब्वियस ही बात है कि AVINASH और क्या नाम है इनका, अरफीन, इनके अकॉर्डिंग ही रैंकिंग होएगी। और बाकी सबका तो ठीक है, मुझे लगता है कि केवी पीछे जाएगा और उसकी रैंकिंग पीछे होगी और उसके बाद ही कोई ड्रामा घर के अंदर होगा। अच्छा, केवी और विवियन की हम बात करें तो देखो अब ये दोनों भी ना बड़े क्लियर हो चुके हैं। विवियन बहुत क्लियर हो चुका है कि केवी उससे जाके बात नहीं करेगा, AVINASH से जाके बात नहीं करेगा और वो अपने एटीट्यूड में रहेगा। खाना भी वो खा लेगा लेकिन जाके AVINASH से बात नहीं करेगा। वहीं केवी का भी ऐसा है कि विवियन चाहता तो सबको खाना अच्छे से मिल जाता, लेकिन विवियन चाहता ही नहीं है। तो देखो यहाँ मैं विवियन को गलत नहीं कहूँगी, विवियन अपनी ट्राई वो करता है कि AVINASH उसको खाना दे दे, है ना। अब अब विवियन भी है तो उसी टीम का, विवियन को भी AVINASH कहीं ना कहीं पसंद आता है, उसको AVINASH के थॉट सही लगते हैं, तो उसको मैं बिल्कुल गलत नहीं कह सकती। उसके परसेप्शन से अविना केवी जो कर रहा है वो गलत कर रहा है कि वो AVINASH से जाके खुद क्यों नहीं मांग लेता है, वो खुद जाके मांग ले वो उसको दे देगा। लेकिन केवी का भी ईगो बहुत बड़ा है, वो उसका कहना है कि भाई मैं उसके आगे जाके मांगूंगा तो है नहीं। हाँ ये चीज़ अलग है कि घर में जो खाना पड़ा होगा वो केवी खा लेगा, उसके लिए केवी किसी से पूछेगा नहीं, किसी से कुछ नहीं करेगा, वो खाना खा लेगा, अपना पेट भर लेगा कैसे भी करके। तो ये केवी करता है। अब देखो दोनों अपनी अपनी जगह पे सही हैं, लेकिन क्लासेस होने इसलिए भी शुरू हो चुके हैं क्योंकि दोनों को एक दूसरे का पॉइंट ऑफ व्यू समझ में नहीं आ रहा है। आज केवी ने विवियन को समझाया भी कि भाई तेरी एक अलग ऑडियंस है, तेरी एक अलग फैन फॉलोइंग है, अगर वो लोग देखेंगे तुझे ऐसा देखेंगे कि तू AVINASH के कहने पे चल रहा है तो वो डिसअपॉइंट होंगे, तो तू अपना ओपिनियन रखना, तू जो फील करता है वो बोल, तू ऐसा क्यों नहीं कर रहा है। वहाँ पे विवियन का अपना एक पर्सपेक्टिव था कि भाई तू मेरी फिक्र मत कर, है ना, तू मेरी फिक्र मत कर, और मुझे पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे एन इंडिविजुअल ही गेम खेल रहा हूँ, मैं यहाँ कोई ग्रुप वगैरह में गेम नहीं खेल रहा हूँ, लेकिन मुझे पता है कि मुझे किस तरीके से चलना है।
तो ये वाली सारी चीज़ें भी बड़ी क्लियर हुई। मतलब केवी और विवियन के बीच में देखो फाइट जिस दिन होगी ना बड़ी तगड़े वाली होगी। हाँ अगर दोनों फ्रंट फुट पे आके खेलेंगे तो, क्योंकि खेल तो दोनों ही रहे हैं, लेकिन फ्रंट फुट पे नहीं, एक कदम पीछे लेकर के। तो देखो जब तक एक कदम पीछे लेके खेलोगे गेम में मज़ा नहीं आएगा, है ना। ये सरकाइज्म वगैरह मारने से ज़्यादा काम चलेगा नहीं। आज विवियन ने एक चीज़ और केवी को पॉइंट आउट की कि मुझे समझ नहीं आता ये बंदा मजाक कब कर रहा होता है, कब ये सीरियस होता है। वहाँ पे केवी का एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू था कि भाई मैं सीरियस नहीं, मैं पता नहीं क्या सिंसियरिटी के साथ बात करता हूँ, ऐसा कुछ बोला केवी ने। तो देखो केवी तुम सही चाहते हो, वो हमें भी ठीक ठाक लगता है, लेकिन एटलीस्ट फ्रंट फुट पे आके खेलने की ज़रूरत है। हमेशा पीछे से ही रहोगे तो वो थोड़ा सा अजीब लगेगा, क्योंकि कल नॉमिनेशंस के बाद भी तुम जाके AVINASH से तुमने सॉरी बोला था कि भाई मेरा वो मतलब नहीं था, तो वो चीज़ हमें थोड़ी सी अजीब लगी थी कि जब तुमने नॉमिनेट कर दिया AVINASH को तो फिर जाके सॉरी बोलने का क्या मतलब है, ये क्या था? क्योंकि तुम दोनों की तो वैसे भी नहीं बनती है, तुम दोनों के तो झगड़े वैसे भी चल रहे हैं, तो इसमें हमें तो नहीं बुरा लगा, तो AVINASH को क्यों बुरा लगेगा? हालाँकि AVINASH ने कहा कि नहीं भाई मुझे सही लगा कि तुम्हारा, तुमने अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा। तो केवी वहाँ तुम्हारा ना हमें थोड़ा सा डबल स्टैंडर्ड दिखा कि ये क्या है, एक टाइम तुम कहते हो कि मैं उसके पास जाऊँगा नहीं खाना मांगने के लिए, और एक दूसरी ही बार तुम जाके नॉमिनेशन वाली चीज़ पे तुम सॉरी बोल के आ रहे हो, तो ये थोड़ा सा हमें अजीब लगा। अच्छा शिल्पा जी घर के अंदर नज़र ही नहीं आई, बिल्कुल ही डिसअपीयर थी शिल्पा जी, है ना। और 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 बात करनी बहुत ज़रूरी है किस मामले में, हाँ सारा अरफीन के बारे में बात करनी बहुत ज़रूरी है। अच्छा बिग बॉस ये क्यों किया आपने कि सारा को आपने ये एक्सपायरी वाला लॉकेट पहना दिया, मतलब गेम खेला है ना, इनके साथ गेम ही खेला कि जैसे ये जाएँगे घर के अंदर, जेल के अंदर अरफीन, मैं इनको पकड़ लूँगा कि आपका पास्ट आपके प्रेजेंट पे भा, भारी, क्या कहते हैं, आपका पास्ट आपके प्रेजेंट पे भारी हो गया है ना, ऐसा ही कुछ, हाँ भारी हो गया। तो मतलब ये क्या था, अरे भाई उसने कभी किसी टाइम किसी उसमें इमोशन में बोल दिया होगा और आप अब उसको पकड़ के बैठ गए कि नहीं ये तो वीक है, मैं चाहता हूँ कि ये घर से बाहर चली जाए, तो ये घर से अब हम बाहर कर देंगे इसको, और उसको एक्सपायरी सून वाला लॉकेट पहना दिया। और वहाँ पे देखो अरफीन को भी फिर क्योंकि उसको पता था कि भाई सारा तो बहुत चढ़ने वाली है मेरे ऊपर, तो उससे पहले उसने एक नई कहानी सुनानी शुरू कर दी अपनी प्रेगनेंसी और सारी चीज़ों को लेकर के कि किस तरीके से हमारा दो दो बार मिसकैरेज हुआ है और जो भी चीज़ें हुई, आप सबने कहानी सुनी ही है, तो उसके बारे में डिटेल में क्या ही बात करें, और ये बहुत स्ट्रांग है। तो देखो ये बिग बॉस का गेम है, बिग बॉस जब चाहें जिस तरीके से चाहें वो उस तरीके से लोगों को घुमा सकते हैं, क्योंकि गेम घर सब कुछ उन्हीं का है। तो जो क्रिएटिव्स चाहेंगे वैसा वो करेंगे, इसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं और कुछ भी हम बोल नहीं सकते कि बिग बॉस ने ऐसा क्यों किया। लेकिन मेरे हिसाब से बिग बॉस को ऐसा नहीं करना चाहिए था। लेकिन इसमें भी बिग बॉस की कोई ना कोई ऐसी चाल होगी, है ना, जो कि सामने आएगी। हालांकि आज एक और कहानी हमारे सामने आई, आप सबने वो भी सुनी कि किस तरीके से सारा की शादी हुई और उसके बाद से आ, सारा के फादर के साथ जो कुछ हुआ वहाँ पे। मतलब बिग बॉस के भी कहने का ये मतलब है ना कि अरफीन ये बताता है कि मैं सुपीरियर हूँ और सारा मेरे से नीचे है। बिग बॉस के कहने का सिर्फ और सिर्फ इतना सा मतलब है। और जबकि हमें सारा में पोटेंशियल दिखता है तो है भाई, उसके अंदर पोटेंशियल है, लेकिन अरफीन उसको रोक देता है। अच्छा, करणवीर को भी कन्फेशन रूम में बुला के बिग बॉस ने यही पूछना चाहा कि आपको क्या लगता है ये अरफीन ने जो खेला है गेम और जिस तरीके से वो अपनी कहानी सुनाने लग गए हैं, इस पर आपका क्या टेक है? तो वहाँ पे केवी ने भी यही कहा कि वहाँ वो अपने आप को थोड़ा सा सुपीरियर समझता है कि मेरी वजह से सारा है। और जब सलमान सर भी उस दिन बात कर रहे थे तो भी वो कह रहा था कि let me talk first. तो इस तरीके की चीज़ें सामने आई हैं और बिग बॉस को ये चीज़ बिल्कुल पसंद नहीं है कि सारा अरफीन के अंडर में खेले, क्योंकि सारा थोड़ी शांत सी रह रही है आजकल। तो मतलब सारा का जो ये शांत रहना ये बिग बॉस को पसंद नहीं आ रहा है। थोड़ा सा लाउड हो जाएगी ना सारा, फिर वो पसंद आएगा बिग बॉस को। तो इस तरीके से घर में चीज़ें हो रही हैं। बाकी रैंकिंग वाले में सभी ने अपने अपने आप को रैंकिंग फर्स्ट पे रखा है। अच्छा, ये शहजादे को क्या हो जाता है भाई, कोई हमें बताएगा? मतलब शहजादा दो दिन से क्या हो जा रहा है, अचानक से चीखने लगता है, किसी के बाप में जोर हो तो लगा लेना। क्या बोल क्या रहा था शहजादा? बिल्कुल चुप सा, शांत सा। उसको अचानक से याद आ जाता है क्या कि अरे मैं बिग बॉस के घर में हूँ, मुझे तो यहाँ पे हंगामे काटने हैं, मुझे तो यहाँ लड़ाइयाँ करनी है। ठीक है शहजादा, जैसे सबने अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखे कि मैं फर्स्ट डिजर्व करता हूँ, वैसे तुम भी रख देते, लेकिन ये बाप वाप को तुम लेके आए, तो ये थोड़ा सा ना मुझे शहजादे का मतलब <laughs> हंसी भी आती है, कर क्या रहा है बंदा। चलो, तो ये था मेरे हिसाब से आज के एपिसोड का रिव्यू। बाकी आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, आपके हिसाब से नंबर वन डिजर्व कौन करता है ये बता दीजिएगा। मैं मिलती हूँ कल के वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।